आप देख रहे हैं Kahani Kursi Ki. Kahani Kursi Ki में आइए अब बात करते हैं आज जरा नेताओं के सोशल मीडिया अकाउंट्स की। प्रधानमंत्री हों, rahul gandhi हों, यूट्यूब, अब Twitter पहले, अब एक्स हो गया, इसके अलावा WhatsApp पर अब प्रधानमंत्री का चैनल है, आप देखते लगातार अपडेट्स उस पर आते रहते हैं। आज चर्चा हम क्यों कर रहे हैं इसकी कि कल प्रधानमंत्री narendra modi ने एक यूट्यूब फेस्ट को संबोधित किया और वो जिस अंदाज में बोले जैसे वो एक यूट्यूबर हों। आजकल यूट्यूब पर बहुत बड़ी दुनिया है, आप देखते हैं बहुत कंटेंट मेकर्स हैं। प्रधानमंत्री ने कहा कि मैं भी आपकी तरह एक यूट्यूबर हूं, कई वर्षों से हूं और मेरे भी ठीक ठाक फॉलोअर्स हैं, उन्होंने कहा। और मैं आपको दूंगा भी आंकड़ा कितने फॉलोअर हैं जिसको उन्होंने आम सी भाषा में ठीक ठाक फॉलोअर कह दिया। तो सोशल मीडिया आज के ज़माने में नेताओं के लिए मेन स्ट्रीम मीडिया जो जिसका हिस्सा हम लोग हैं, जिस पर जैसे अभी आप टीवी पर हमको सुन रहे हैं, उससे ज़्यादा नहीं तो शायद उतना ही महत्वपूर्ण क्यों हो गया है? और मेन स्ट्रीम मीडिया की और सोशल मीडिया की का दायरा जो है वो क्यों बटा हुआ है? और इसमें कांग्रेस पार्टी या विपक्ष जो है उसका पसंदीदा मीडिया प्लेटफॉर्म क्या है, इस पर भी हम लोग बात करेंगे। और आपको पहले प्रधानमंत्री की वो बात सुननी चाहिए, एक यूट्यूबर की तरीके से जब प्रधानमंत्री ने अपनी बात रखी।
पंद्रह वर्षों से मैं भी एक यूट्यूब चैनल के जरिए देश और दुनिया के साथ कनेक्टेड रहता हूं। मेरे पास भी बहुत सारे सब्सक्राइबर्स और उनका एक डिसीजन नंबर है। मेरा ये चैनल सब्सक्राइब करें और मेरे हर अपडेट आपको मिले इसके लिए बेल आइकन जरूर दबाइएगा।
तो ये जो लाइन उन्होंने बोली ना, बेल आइकन जरूर दबाएगा, ये यूट्यूबर्स की जो है पंच लाइन होती है।
परमा
अब जब अपनी बात कह लेते हैं सारी, तब अंत में जरूर कहते हैं। त्रिपाठी जी नहीं कहते हैं, लेकिन लेकिन बहुत लोग कहते हैं कि आप बेल आइकन सब्सक्राइब कीजिए,
त्रिपाठी जी की लाइन में बहुत पंच है।
लाइन में ही पंच होता है इतना। फॉलोअर देखिए साहब, जो उन्होंने कहा ना मेरे भी डिसेंट फॉलोअर हैं। यूट्यूब पर प्रधानमंत्री narendra modi के एक करोड़ अस्सी लाख फॉलोअर्स हैं, एक करोड़ अस्सी लाख।
हाँ, सेवनटीन मिलियन फ्लो।
rahul gandhi के, rahul gandhi के लगभग इकतीस लाख। तो आप समझ सकते हैं मतलब छह गुना, सिक्स टाइम्स ज्यादा narendra modi के फॉलोअर्स हैं।
छह गुना, सिक्स टाइम्स, हाँ,
आ, इसके अलावा एक्स पर यानी जो Twitter था उस पर प्रधानमंत्री narendra modi के नौ करोड़ बीस लाख फॉलोअर हैं, rahul gandhi के दो करोड़ बयालीस लाख फॉलोअर हैं। अंतर यहां भी आप लगभग चार गुना का, तीन, साढ़े तीन गुना, चार गुना का अंतर है।
पांच गुना, हाँ लगभग।
WhatsApp पर, जिस पर अभी प्रधानमंत्री का चैनल अभी खुला है कुछ दिनों पहले ही, मेरे ख्याल से हफ्ता दस दिन ही हुआ इस बात को,
हाँ, अभी तो लॉन्च ही हुआ भारत में,
लॉन्च ही लॉन्च हुआ है अभी।
लॉन्च ही हुआ था। और आप देखिए हफ्ते दस दिन के अंदर उसमें सत्तर लाख लोग जुड़ गए WhatsApp चैनल से narendra modi के, और rahul gandhi के WhatsApp चैनल पर लगभग चौंतीस लाख पैंतीस लाख के आसपास जो है वो लोग हैं।
सत्तर लाख हो गए हैं, सेवन मिलियन।
यहाँ भी दुगने का अंतर आपको दिखाई दे रहा है। अंतर हो ये कोई बड़ी बात नहीं है भाई, आप narendra modi शख्सियत हैं, प्रधानमंत्री हैं, सारी बातें हैं।
प्रधान।
rahul gandhi की अपनी एक कॉन्स्टिट्यूएंसी है।
लेकिन आज जो चर्चा चल रही है वो ये चल रही है कि आप प्रधानमंत्री को यूट्यूबर, उन्होंने खुद बताया कि मैं पंद्रह साल से यूट्यूब पर हूं, अब क्यों बताना पड़ रहा है? कांग्रेस के हैंडल्स आप देखेंगे या कांग्रेस समर्थक के समर्थक लोगों के हैंडल्स कह रहे हैं कि ये सोशल मीडिया पर ट्रैक्शन नहीं मिल रहा है बीजेपी को, उसकी वजह से करना पड़ रहा है। राहुल गांधी बहुत पॉपुलर हैं राहुल आ, सोशल मीडिया में, राहुल गांधी के वीडियोस डलते हैं यूट्यूब पर तो कई कई लाख करोड़ करोड़ तक उनके जो है पहुंच जाते हैं, व्यूज पहुंच जाते हैं। उनका प्रचार यह कि राहुल narendra modi को वो व्यूअरशिप नहीं मिलती सोशल मीडिया पर।
नहीं, मुझे लगता है कि राहुल गांधी और उनकी टीम ये कहे, उनको कहना चाहिए, इसी के लिए वो राजनीति में होंगे या पैसे उसे मिल रहे होंगे, क्योंकि अब तो पूरी टीम पैसे पे काम करती है। लेकिन मैं चूंकि संयोगवश इस देश के जो शायद चुनिंदा हिंदी ब्लॉगर्स रहे होंगे उनमें मैं शामिल हूँ।
बिल्कुल
यूट्यूब पे भी मैं बड़ा अर्ली आ गया। और अभी एक रोचक बात मैं बताता हूँ, संयोग से कल भी एक ऐसा वाकया हुआ, लेकिन पिछले साल भर में पांच ऐसे मैंने बड़े जो ये सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स के कार्यक्रम थे, तो उसमें क्या वो कहते थे कि सर कोई रास्ता मिले, हमें यूट्यूबर कहते हैं सब। हमें वो दरअसल यूट्यूबर और जर्नलिस्ट उसके बीच का जो फर्क है। लेकिन आज मैं उनको कहूंगा कि देश का प्रधानमंत्री यूट्यूब के फैन फेस्ट में, जिसको 5000 लोग सीधे देख रहे थे और लाइव लाखों लोग जुड़े हुए थे, वहां पर जाकर कह रहे हैं मैं भी आपका एक फेलो यूट्यूबर हूं। और जरा उनका अंदाज देखिए, जो वीडियो एडिट हुआ होगा तो जाहिर है उनकी टीम ने किया होगा, लेकिन बढ़िया सेटअप में प्रधानमंत्री बताते हैं और जब वो उंगली करते हैं तो एडिट में उनके ऊपर वो आता है, फिर इधर उंगली करते हैं तो यूपीआई का आंकड़ा आता है। वो पूरा वीडियो किसी और शो में दिखाइएगा, बड़ा रोचक है।
ए, मैं ऐड कर देता हूं, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट आपने कहा।
मुझे
प्रधानमंत्री ने जब इस यूट्यूब फेस्ट को संबोधित किया तो बोले क्या, इंपॉर्टेंट बात मुझे त्रिपाठी जी ने याद दिलाई। वहां उन्होंने अपनी सरकार की तीन स्कीम का
तीन एजेंडे,
तीन बड़ी योजनाओं
जिक्र किया, स्वच्छ स्वच्छ भारत अभियान, डिजिटल पेमेंट्स, एक चीज और मैं बोल रहा हूं,
बड़ी योजनाओं का जिक्र।
वोकल फॉर लोकल।
वो वोकल फॉर लोकल, इन तीन अभियानों का जिक्र किया कि इसको आप लोग अपने कंटेंट में शामिल कीजिए।
कंटेंट शामिल करें।
बोलिए।
मुझे लगता है कि ये सबसे महत्वपूर्ण है। राहुल गांधी आज तक उस मीडियम का इस्तेमाल करके एजेंडा क्या बढ़ाना है, किससे बात करनी है, किसको जोड़ लेना है, किससे कनेक्ट करना है, अगर आपको अपनी ऑडियंस नहीं पता, अगर आपको पता ही नहीं कि आप किसको कनेक्ट करना चाहते हैं, तो इस पूरे मीडियम का कोई लाभ आपको नहीं मिलने वाला है। हो सकता है कि कुछ लोग देखें, आप इतनी बड़ी पार्टी के नेता हैं और प्रधानमंत्री narendra modi किन किन शब्दों का इस्तेमाल करते हैं, फेलो यूट्यूबर्स क्या कहते हैं, आप इन्फ्लुएंसर हैं, क्या कहते हैं, आपका इंपैक्ट जो है वो जरा बताइए ना सरल तरीके से कैसे डिजिटल पेमेंट करते हैं। और जाते जाते कहते हैं आप लोग बड़े कूल तरीके से करते हैं, और अंत में कहते हैं भैया सब्सक्राइब कर लेना, घंटी भी दबा देना। मुझे लगता है कि ये जो कनेक्ट करने का तरीका है, और मैं बार-बार उसका जिक्र करता हूं कि 2012 में ब्लॉगर मीट कराने वाला देश का अकेला नेता गांधीनगर में वो narendra modi थे, तब मुख्यमंत्री थे। तो मुझे नहीं लगता कि उनकी कोई व्यूज या कुछ ऐसी चिंता है। उनकी चिंता जो जिसको कहते हैं ना, बस एक ही है कि उसका ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन कैसे करें।
नहीं नहीं, दो बातें मैं आप सहमत हो तो बताइएगा। पहली बात तो जो मैंने कहा कि अगर प्रधानमंत्री ने इस फेस्टिवल में जाकर यूट्यूब की बात की तो उन्होंने कहा कि ये योजनाएं हैं हमारी, आप इन योजनाओं को प्रमोट कीजिए। वो योजनाएं हम सब जानते हैं किसी पार्टी की योजनाएं नहीं है भाई। स्वच्छ स्वच्छ भारत हो, डिजिटल पेमेंट हो, वोकल फॉर लोकल हो, ये तो देश के कार्यक्रम है। जो राहुल गांधी की टीम कंटेंट डालती है वो सोनली फॉर पॉलिटिकल यूज होता है, वो ऑडियंस भी यूट्यूब के लिए ही होती है।
जी।
ऐसा नहीं है कि प्रधानमंत्री के यूट्यूब पर जो कंटेंट डल रहा है वो यूट्यूब के लिए बनाया गया है, लेकिन राहुल गांधी के लिए जो राहुल गांधी का जो कंटेंट डल रहा है वो यूट्यूब के लिए ही बनाया गया है। व्यूज भी ठीक है, डिसेंट व्यूज मैं कहूंगा। अभी आप देखिए ये कुली वाला वीडियो जो चल रहा है, इसको पांच लाख लोग जो हैं, एक छोटा सा हिस्सा मैं इसका देख रहा हूँ, पांच लाख लोग एक दिन के अंदर इसको जो है वो देख चुके हैं।
देख
अभी एक इंटरव्यू दिया था राहुल गांधी ने, जिसमें वो सारी बातें कही थी कि फुटबॉल पसंद है या क्रिकेट पसंद है, ये सारी बातें, उसको तीन लाख के करीब जो है वो लोग देख चुके हैं।
जी।
जो खेत, जो किसानों वाला जो वीडियो था उनका, वो बड़ा चल गया, लगभग 3.9 मिलियन व्यूज, यानी लगभग 40 लाख व्यूज जो हैं उसको, तो ऐसे राहुल गांधी को यूट्यूब पर तो लोग देखते हैं, ऐसी बात नहीं है।
मिले हैं उसको। नहीं देखिए, फॉलोअर्स नंबर ये अलग-अलग हो सकता है, क्योंकि प्रधानमंत्री जी के साथ राहुल गांधी के फॉलोअर्स को तुलना करना ठीक नहीं है, वाजिब नहीं है, क्योंकि उनका एक बड़ा काम है और वो लंबे समय से उस काम पर कर रहे हैं। फ़र्क क्या है दोनों में, दोनों लोग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को यूज कर रहे हैं। ज़्यादातर जगह राहुल गांधी एक्टिविटीज़ के लिए, अपनी जो एक्टिविटीज़ हैं, पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ है, एक्शन है, मीटिंग्स है, उसके लिए उस मीडियम का इस्तेमाल कर रहे हैं। प्रधानमंत्री उसके लिए इस्तेमाल नहीं कर रहे, प्रधानमंत्री मैसेज के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। जो भी वो मैसेज देना चाहते हैं, जो कनेक्ट करना चाहते हैं, उस मैसेज, और मैसेज से हमेशा आप कनेक्ट होते हैं।
पंद्रह वर्षों
कुली वाला जो हुआ, जैसे आपने जिक्र किया राहुल जी का, तो वो अट्रैक्टिव लगता है, अच्छा लगता है। किसान वाला भी अट्रैक्टिव लगता है, तो लोग ज़्यादा से ज़्यादा देखते हैं। लेकिन मैसेज कितना कम्युनिकेट करते हैं, प्रधानमंत्री ने जैसे आपने कहा कि वो मैसेज कम्युनिकेट कर रहे हैं,
नहीं विजय जी, मैसेज कोई है भी क्या? मैं कह रहा हूं मीडियम का आप जब इस्तेमाल करते हैं और आपके पास कुछ देने के लिए नहीं, मान लीजिए कोई मुझे देखने आए, देखने आएगा भाई, आप इतना डेटा है, मोबाइल सबके हाथ में, लेकिन आप उससे
नहीं मैं तो हाँ। दे एक्शन है ना, एक्शन है।
इसका
कुछ रिसीव करके गए क्या, ये सवाल है।
नहीं, नहीं, अच्छा, एक, एक बात करते हैं इस पर।
उसमें जी।
अब राहुल गांधी का कुली वाला वीडियो या खेत में धान रोपने वाला वीडियो जो है, अगर उसको 40 लाख लोग देख चुके, मैं कह रहा हूं सोचिए जरा, प्रधानमंत्री ऐसे ही जो है जैसे राहुल गांधी थोड़ा सा पैंट ऊपर पोंछा ऊपर करके खेत में उतर गए, ऐसे इमेजिन कीजिए अगर कभी narendra modi आपको किसी खेत में खड़े दिखाई दे जाएं, उसको कितना लोग देखेगा।
जी। वो कर ले जी। नहीं नहीं
कहने का मतलब जो आपने कहा, आप रोचक कंटेंट के लिए जा रहे हो या गंभीर कंटेंट के लिए जा रहे हो, दोनों में अंतर है। मैसेज किसमें है?
बिल, बिल्कुल वही मैं कह रहा हूँ ना कि मैसेज पर आप नहीं फोकस कर रहे ना, राहुल गांधी जी मैसेज पे फोकस नहीं कर रहे, इसलिए वो एक्शन के तौर पर और एक जो आप वीडियो होता है वो उस पर कुछ ना कुछ तो देखते ही हैं आप, सब चीज़ों को देख रहे होते हैं।
तो राहुल गांधी का कंटेंट Entertainment है,
Entertainment नहीं है, लेकिन वो जो त्रिपाठी जी ने बात की ना कि आपको अभी टारगेट ऑडियंस नहीं पता शायद, कि आप कहाँ, दो चीज़ें होती है, एक तो टारगेट ऑडियंस आपको पता हो और दूसरा आपका मैसेज क्या है। मैसेज जब आपको क्लियर होगा तो आपको टारगेट ऑडियंस भी पता होगी कि मैं किसको ये कम्युनिकेट करना चाहता हूँ, ठीक है। और प्रधानमंत्री ने जब कल जो बातचीत की है, इसका मतलब वो ये नहीं है कि वो उनको ट्रैक्शन नहीं मिल रहा है या नहीं है, वो इस मीडियम की पावर को समझ रहे हैं। और वो पावर तो पंद्रह साल पहले उन्होंने समझ ली, उन्होंने पंद्रह साल पहले यूट्यूब चैनल शुरू किया, 2012 में वो ब्लॉगर्स मीटिंग वहाँ पर करते हैं, तो वो उस पावर को समझ रहे हैं। और आज वो अभी भारतीय जनता पार्टी ने क्या काम किया कि वो जो यूट्यूब के इन्फ्लुएंसर्स हैं और जो ब्लॉगर हैं उन लोगों के साथ भी मुलाकात की, उनके साथ वो कनेक्ट बढ़ा रहे हैं, क्योंकि वो समझ रहे हैं आज के इस मीडियम की ताकत लगातार बढ़ रही है और उसे अपना मैसेज कम्युनिकेट करने के लिए यूज किया।
हम्म। लेकिन सर दिक्कत ये होती है जब आ, जब सोशल मीडिया पर आपको कितने व्यूज हो गए, कितने लोगों ने आपके आपकी बातचीत किसी के साथ देख ली है, जब इसको आप देश का मूड समझने लग जाए या देश का मिजाज समझने लग जाए, तो कांग्रेस पार्टी को शायद ये लगता है कि अगर आ, सोशल मीडिया पर उसको बहुत ट्रैक्शन मिलता है, इसका मतलब ये कि शायद ये ये लोगों का मत है।
जी।
क्या ये ये भुलावा है कोई?
नहीं, इसको थोड़ा सा ऐसे देखें कि भाई पहले भी खूब जमकर पोस्टर लगवा दिए, खूब जमकर रैली हो गई, लेकिन ऐसा नहीं होता था कि उसके अनुरूप परिणाम आए। उसके बीच में और जो जमीन पर है उसके बीच में कोई जोड़ है क्या, कोई कनेक्ट है क्या?
कनेक्ट जो है ना
जैसे आज मैं आपको कह रहा हूं, कल रात को मैंने जब वो प्रधानमंत्री जी का वो वीडियो देखा, यूट्यूब फैन फेस्ट वाला, उसके बाद आपको जाने कितने ट्रेवल ब्लॉगर, जाने कितने नॉर्मल यूट्यूबर वो आपको करेंगे। और मैं आज ये कह रहा हूं कि आने वाले किसी मन की बात में प्रधानमंत्री जी बताएंगे कि उस YouTube फैन फेस्ट के इस यूट्यूबर ने कहा कि फलाना बीच पर गंदगी बहुत थी, हमने क्लीनली क्लीनलीनेस ड्राइव के संदर्भ में किया।
करवा दिया है,
ठीक है।
कोई पेटीएम करते हुए, पे फोन करते हुए, यूपीआई करते हुए बताएगा, कोई बताएगा कि ये कारीगर है, वहां की परंपरा क्या है, वहां से जुड़े हुए लोग, इतना कुछ जुड़ेगा।
वोकल फॉर लोकल को लेकर
हम्म।
यानी वो सीधे सीधे कंसर्न बन जाता है, लोगों के जीवन का जो हिस्सा है वो बन जाता है।
वो मैसेज है।
राहुल जी वाली में एक में कोई जीवन का हिस्सा बताइए, और प्रधानमंत्री जब खेत में उतरेंगे तो वहां भी आप समझिए कुछ वो लेकर जाएंगे, वो पूछेंगे, बताएंगे कि अच्छा ये वाला चीज है, पहले तो तुम ये वाला उगाती थी,
हम्म।
हाँ,
आज ये वाला क्यों उगा रही हो, कीमत के लिए उस बाजार में क्यों
और पानी आ रहा है कि
ये नहीं
नहीं जा रहे हो।
नहीं आ रहा है।
ये ये नहीं पूछेंगे अब क्या करना है।
ये नहीं करेंगे, ये कतई नहीं करेंगे, करना भी नहीं चाहिए किसी भी समझदार व्यक्ति को जो भी देश के खेत किसान मजदूर को जानता है।
सोशल मीडिया रिफ्लेक्शन है क्या देश के मिजाज का?
नहीं, बिल्कुल रिफ्लेक्शन है। मैं तो ये कहना चाहता हूँ कि प्रधानमंत्री मोदी की लोकप्रियता जो है वो तो अपनी जगह, लेकिन उन्होंने भारतीय जनता पार्टी को भी सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा एक्टिव किया। प्रधानमंत्री मोदी जब 2014 में, उसके पहले अगर आप देखेंगे तो भारतीय जनता पार्टी, चाहे वो Twitter हो, चाहे Facebook हो, चाहे Twitter हो, प्रधानमंत्री ने अपने मंत्रियों से कहा कि आप अपनी योजनाओं को Twitter पे, Facebook पे, सोशल मीडिया पे डालिए, आप क्या काम कर रहे हैं बताइए।
आप अपनी जनता से, अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी से सोशल मीडिया के थ्रू जुड़े रहिए, सीधा संपर्क बनाए के रखिए। तो प्रधानमंत्री तो बार बार अपने सांसदों से, विधायकों से और मंत्रियों से कहते रहे कि सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा आपको एक्टिव रहना है, जनता से कनेक्ट रहना है और आप काम क्या कर रहे हो, सरकार क्या काम कर रही है, ये उन्हें अपडेट करो, आप डायरेक्ट उनसे कनेक्ट रहो। तो
नहीं, अभी तो ये मैसेज दिया उन्होंने प्रधानमंत्री ने पिछले दिनों कि भाई जिन लोगों का सोशल मीडिया पर कितने फॉलोअर है वो टिकट के हिसाब में भी तय होगा, कंसिडरेशन होगा कि आपका कितना फॉलोअर है।
बिल, बिल्कुल ये 2014 के बाद ही शुरू हो गया था कि भाई आप
उसका मतलब सोशल कनेक्ट।
नहीं अभी जो लेकिन जो लोग आपको जिन्होंने आपकी बात सुनी होगी, हो सकता है किसी को उस पर ना सहमत हो कि भी आप कह रहे हैं राहुल गांधी की बात में मैसेज नहीं होता।
कितना।
अभी राहुल गांधी अगर बात ट्रक ट्रक ड्राइवर से पूछ रहे हैं भाई क्या तकलीफ होती है आप लोगों को, आप लोग चलते हैं, सुविधा क्या है, खाना कहाँ खाते हो, सोते कैसे हो, या वो मैकेनिक से पूछ रहे हैं भाई आप लोगों के लिए क्या कोई पॉलिसी है, कुछ है।
एक एक लाइन में बोलूं सौरभ जी, पत्रकार का काम नहीं करना है ना, ये तो बरसों से ये हम लोग पूछ ही रहे हैं ना।
हाँ,
नेता का काम यह तो सोल्यूशन की जगह पर बैठकर बताना कि हमने क्या सोल्यूशन दे दिया, या हम अगर बैठे होते वहां सत्ता में तो क्या सोल्यूशन देते। जनता इसको नेता चुनती है, वरना जिसका जो काम है वो कर रहा है।
और मैं तो समझता हूँ कि राहुल गांधी राहुल जी यदि राहुल जी यदि ट्रक
ये सवाल पूछना, ये काम हम लोग कर रहे हैं ना, इंपैक्ट के तौर पर वो देखना होगा ना।
मैंने एक बार कांग्रेस के एक प्रवक्ता से पूछा अभी अभी
ड्राइवर से मिले थे, मैं कह रहा हूँ कि राहुल जी यदि ट्रक ड्राइवर से मिले थे तो मैं समझता हूँ as a leader, opposition party के लीडर, उन्हें उसके बाद नितिन गडकरी से मिलना चाहिए था, है ना, और कहना चाहिए था कि भाई साहब आप मंत्री हैं और इनकी ये परेशानी है, इस पर मैंने खुद मिला हूँ, है ना, इस पर आपको कुछ काम करना है, और उसको सोशल मीडिया पर डालते तो उन दोनों का इंपैक्ट अलग तरीके से आता।
इसको दूर कीजिए। नहीं, ये बात इंपॉर्टेंट है। मैंने भी एक बार इसकी चर्चा की है कांग्रेस के नेता से, प्रवक्ता से, कि भाई हम अपने नेता से सोल्यूशन चाहते हैं ना, देश की देश की समस्याओं का सोल्यूशन चाहते हैं, तभी तो हम उसको लीडर बोलते हैं।
सोल्यूशन सोल्यूशन होना चाहिए ना। जी जी
तो राहुल गांधी के पास सोल्यूशन है क्या?
जी।
अब राहुल गांधी आज भी देश समझने के लिए निकले हुए हैं, तो इसको लोग विरोधी तो उनका मजाक उड़ाते हैं ना कि आप आप बावन साल की उम्र में अभी देश को समझ ही रहे हैं आप। तो उन्होंने जवाब दिया नहीं, वो देश को समझ चुके हैं, लेकिन सोल्यूशन हैं क्या राहुल गांधी के पास?
नहीं सर, ऐसा नहीं है ना कि ये जो एक्टिविटीज़ हो रही हैं, कुली वाली है, किसान वाली है, ये अनप्लान तो नहीं है ना, ये सब प्लान्ड है ना,
प्लान्ड है,
बिल्कुल है।
प्लान्ड इवेंट है ना, इसमें कोई तो उस प्लान्ड इवेंट का प्लान क्या है, ये इंपॉर्टेंट बात है ना।
प्लान क्या है? हाँ एग्जैक्टली।
और वो तो जो उनकी टीम है, राहुल जी को भी मैं कोई राहुल जी या प्रधानमंत्री जी, प्रधानमंत्री जी भी अपनी टीम के साथ काम करते हैं और इसमें कोई बुरी बात नहीं है, सबके साथ बात करना, सबसे ज्ञान लेना, सबसे जानकारी लेना बुरा। तो जब प्लान्ड इवेंट में आप जा रहे हैं तो उस प्लान को तय करेंगे ना कि इसका क्या मतलब है, हम कहाँ पहुँचना चाहते हैं। जैसे मैं अक्सर कहता हूँ कि रेलवे स्टेशन आप चले जाएं, नई दिल्ली रेलवे स्टेशन, वहाँ पर राजधानी भी जा रही है, वंदे भारत भी जा रही है, एक्सप्रेस भी जा रही है, पैसेंजर भी जा रही है। राजधानी सबसे अच्छी ट्रेन है, तो क्या आप राजधानी में चले जाएंगे? नहीं जाएंगे ना।
नहीं, जहां जाना है वो ट्रेन पकड़ेंगे।
आपको स्टेशन पहले तय करना पड़ेगा ना।
हम्म। तो राहुल गांधी को मालूम नहीं कहां, राहुल गांधी को ये डेस्टिनेशन नहीं पता है।
वो वो रेलवे स्टेशन पहुंच जाते नहीं, मुझे ये नहीं पता, मैं ये कह रहा हूँ कम्युनिकेट वो नहीं कर पा रही है। मैं ये नहीं कह रहा कि उनको पता है कि नहीं पता, लेकिन वो ये कम्युनिकेट नहीं कर पा रहे कि वो राजधानी में इसलिए नहीं जा रहे क्योंकि उन्हें सीकर जाना है, सीकर जो है राजधानी नहीं जाती है।
चलिए चलिए, ये तो राहुल गांधी की सोशल मीडिया प्रेजेंस, प्रधानमंत्री की सोशल मीडिया प्रेजेंस पर बात हुई। अभी जो द्विवेदी जी ने कहा डेस्टिनेशन पता होनी चाहिए, क्या ये जो गठबंधन विपक्ष का बना है इंडिया अलायंस, इसको अपनी डेस्टिनेशन मालूम है?
पंद्रह वर्षों से
क्या जो कुछ पंजाब में हो रहा है उसके साथ वो भी होता रहेगा और ये बैठकें भी होती रहेंगी पटना की, मुंबई की और बेंगलुरु की, और साथ में चुनाव भी लड़ा जाएगा। आम आदमी पार्टी की सरकार ने कांग्रेस पार्टी के एक विधायक को, इंपॉर्टेंट लीडर को, सुखपाल खेड़ा को गिरफ्तार कर लिया उनके घर से। आरोप बड़ा संगीन है, नौ साल पुराना आरोप है। आरोप है ड्रग्स का, ड्रग्स की तस्करी का इल्जाम लगाया गया है। मामला पुराना है, आज गिरफ्तारी हुई है, इसको लेकर जबरदस्त तरीके से हड़कंप मचा हुआ है पंजाब की राजनीति में।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।